तो अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ memoona muslima. उम्मीद करती हूँ कि सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। facial तो बहुत देखे होंगे आपने और किए भी होंगे, लेकिन अगर आप बनना चाहती हैं तो इसके लिए आपको facial भी सोने वाला ही करना होगा। थोड़ा बहुत ड्रामा श्रामा करना पड़ता है क्योंकि आप लोग भी तो सोए हुए होते हैं, इसलिए। तो जी मैं बात करने वाली हूँ Dermasation की new launch 24K gold facial kit के बारे में। अच्छा, किसी भी ब्रांड की जो गोल्ड बेस्ड प्रोडक्ट्स होती हैं ना, वो बड़े ही कमाल की फार्मूलेशन में होती हैं। अच्छा, इस ब्रांड की अगर बात करें तो इसकी फार्मूलेशन भी बड़े ही मज़े की है। मैंने लास्ट वीक इसको ट्राई किया था, बल्कि ट्राई करने के लिए ना मैंने पार्लर का रुख किया था कि वहाँ पर जाकर कंप्लीट इसका ट्रीटमेंट लूँ और पता चल सके कि इसके रिजल्ट कैसे हैं। इस वीडियो में आप लोग जान सकते हैं कि इसके रिजल्ट कैसे हैं, क्या ये हमारा ईद का facial बन सकता है या नहीं बन सकता, क्या मतलब इसके प्राइसेस वगैरह होंगे, क्या कुछ होगा। तो बड़े बड़े डिस्काउंट्स चल रहे हैं, वहाँ पर जाकर आप लोग इससे फ़ायदा उठा सकते हैं कि अगर आपकी मंगनी शंगनी हो चुकी है या आपकी बात शायद पक्की हो रही है, शादी के लिए रिश्ता रिश्ता देख रहे हैं, तो उस सिलसिले विच भी इस facial नो मतलब इसकी पैकिंग इतनी मज़े की और आउट क्लास है कि इसे गिफ्ट किया जा सकता है, मतलब लड़की वालों को। अब लड़के तो facial करने से रहे। <laughs> तो डेमो देने के लिए मैं इसे अगेन ट्राई करने वाली हूँ, जल्दी से स्टार्ट करते हैं।
अच्छा जी, हम सबसे पहले अनबॉक्सिंग करते हैं। अनबॉक्सिंग इसकी बड़ी स्टाइलिश सी है। आपको मिल जाता है एक बड़ा सा ब्लैक कलर में कार्डबोर्ड बॉक्स, जिसके ऊपर गोल्ड राइटिंग में प्रिंट है इसका नाम और प्रॉपर्टीज। आप वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं। फिर यहाँ पर मैग्नेट ओपनर है, जिसके अंदर वाली साइड पर लिखा हुआ है हेलो ब्यूटीफुल, और अंदरूनी साइड पर है जी ब्रोशियर कि इसको कैसे यूज़ करना है। फिर एक पेपर को एज अ वेल यूज़ किया गया है और निकाब को हटाते ही product packing is really really good. वाकई जैसे गोल्ड का सेट रखा हुआ होता है। 5 तरह के facial ट्यूब्स, एक लिक्विड टोनर और एक 24K gold serum. मुझे पता चला है कि ये ऑयली स्किन के लिए बहुत कमाल की चीज़ है। वैसे तो फॉर ऑल स्किन टाइप्स है।
हाँ जी, अब हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं अपने facial को क्लींजिंग से। As you know, as usual facial को क्लींजिंग से ही स्टार्ट किया जाता है। और यहाँ पर है जी 24K gold cleanser, जो इसके साथ ब्रोशर है, इसके ऊपर जो वन बाय वन सारी प्रोडक्ट्स की डिटेल है उसी के साथ मैं इसको फॉलो करती हुई ट्राई करने वाली हूँ अगेन। मतलब पहले एक बार कर चुकी हूँ और इसकी स्टोरी भी अपडेट की थी मैंने अपने Instagram और Facebook पेज पर। और ये 100 ml की ट्यूब है क्लींजर की, और इसके साथ साथ इसके यूजेज, इसके कॉशंस और इसके इंग्रीडियंट्स वगैरह सारा कुछ इसके ऊपर ही मैंशन कर दिया गया है बैक साइड पर। और अगर प्रोडक्ट की बात करें तो वो गोल्ड क्रीमी सी थिक फॉर्म में है, जो कि मेरे हाथ पर आप लोग चेक कर सकते हो कि कुछ इस तरह से दिखती है। मैं आप लोगों को करीब करके भी दिखा रही हूँ, आप लोग इसकी कंसिस्टेंसी वगैरह चेक कर सकते हैं। अब मैंने सबसे पहले अपने फेस को हल्का सा गीला कर लिया है जहाँ पर, जो कि कैमरे में शो नहीं हो रहा, और उसके बाद मैं अपने फेस के ऊपर इसको सर्कुलर मोशन में अप्लाई करूँगी। 5 से 7 मिनट तक आप इसको ट्राई कर सकते हैं। और ऑयली स्किन के लिए ये बेस्ट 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 facial है। गर्मी के सीज़न में जब बहुत ही ज़्यादा चिपचिपाहट हो रही होती है, पसीना निकल रहा होता है, एक्नी वक्नी का भी इशू बन जाता है और अक्सर दाने भी बन जाते हैं। और मेरे माथे पर भी एक दाना बना हुआ है और वो जाने का नाम नहीं ले रहा, ढीठ हो चुका है। और अच्छा, आप इसे ट्राई कर सकते हो। और अगर आपकी स्किन ड्राई है तो मैं आगे चल के आपको बताऊंगी कि इसको आप लोग फिर किस तरह से ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि मेरी अपनी स्किन ड्राई है तो मैंने इसको ट्राई करने के बाद क्या क्या प्रिकॉशंस लिए जिसकी वजह से मेरी स्किन इतनी शाइन भी कर रही है और इतनी ग्लो भी मार रही है। अगर इस क्लींजर के फ्रेगरेंस की बात करें तो बहुत अच्छी है, बिल्कुल भी इरिटेट नहीं करती और ये बिल्कुल भी सोप टाइप नहीं है कि झाग बनाता जाए झाग बनाता जाए। आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो, पानी मैंने इसके अंदर ऐड कर लिया था। और इसका जो ये वाला फार्मूला होता है ना, जो कि सोप नहीं बनाता, ये आपके पीएच को बैलेंस रखने के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। और इसके साथ साथ ये तो छोटी सी बात है और सभी को पता होगा कि क्लींजर जो होते हैं वो हमारे मेकअप को रिमूव करने के लिए और जितने भी हमारे फेस पर इम्प्योरिटीज़ वगैरह होती है उसको नीट एंड क्लीन करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। सो मैंने इसको 3 से 4 मिनट तक यहाँ पर ट्राई किया है सर्कुलर मोशन में बड़े बड़े स्ट्रोक्स के साथ, और उसके बाद मैं इसको गीले वाइप्स के साथ, वेट वाइप्स के साथ इसको रिमूव कर दूंगी। ठीक है जी, जैसे कि आप लोग वीडियो में यहाँ पर देख सकते हैं। और अगर आप सिर्फ इसी एक क्लींजर को भी ट्राई करते रहते हैं डेली बेसिस पर तो आप लोग देखेंगे कि इसके रिजल्ट्स कितने मज़े के हैं। अब हम बात करने वाले हैं हमारे सेकंड स्टेप के बारे में। ये है जी dermasation का 24K gold toner. Toner क्या काम करता है? टोनर हमारे स्किन के ऊपर जो पोर्स होते हैं उनको श्रिंक करने के लिए और मिनिमाइज करने के लिए यूज़ किया जाता है। इसके अलावा ये इंस्टेंट हमारी फेस को फ्रेश कर देता है और अच्छा अच्छा फील होने लगता है, कूलिंग इफेक्ट मिलता है। इसको लगाने से भी आपको बड़ी ठंडक का एहसास होगा और आपको लगेगा कि बहुत ज़्यादा फ्रेश होगी आपकी स्किन। लेकिन इसकी जो फ्रेगरेंस है थोड़ी सी हार्श और तेज़ किस्म की है। आप लोगों ने अपनी आंखों में इसे जाने से बचाना है और बाकी अपने नाक को थोड़ा सा सांस 3 से 4 सेकंड के लिए रोक लीजिएगा और इसके रिजल्ट्स अच्छे हैं। और जैसे आप लोग वीडियो में देख रहे हैं इसी तरह से आप लोगों ने इसे ट्राई करना है। अब है जी हमारे थर्ड स्टेप की बारी और ये है जी dermasation का 24K gold scrub. और इनका मानना ये है कि ये डार्क स्पॉट्स को और एक्नी प्रोन स्किन पर भी आराम से यूज़ किया जा सकता है। सो अब इसे ट्राई करते हैं। सबसे पहले मैं इसे खोलती हूँ। अगर फ्रेगरेंस की बात करें तो फ्रेगरेंस इसकी बहुत मज़े की है, बिल्कुल भी हार्श या तेज़ वाली नहीं है। और अगर इसकी कंसिस्टेंसी की बात करें तो यहाँ पर मैंने आपको क्रीप करके दिखा दिया है कि इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है। इसमें बिल्कुल भी हार्श या तेज़ किस्म के वो जो मोटे मोटे से पार्टिकल्स या ग्रेन्यूल्स होते हैं वो बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल बारीक बारीक से हैं जो कि आपकी स्किन को जेंटली रब करने से उसको उसकी डेड स्किन सेल्स जो होती है उसे रिमूव करते हैं, क्योंकि स्क्रब का बेसिक काम भी यही होता है कि वो डेड स्किन सेल्स को रिमूव कर दे और आपकी जो स्किन नीचे से निकले वो बहुत ही सॉफ्ट, प्लम्प और ग्लोई नज़र आए। और इसको मैं यहाँ पर 2 से 3 मिनट तक ही स्क्रब करूँगी अपने फेस के ऊपर और उसके बाद मैंने इसे वेट वाइप्स के साथ रिमूव कर लेना है, जैसे कि आप लोग वीडियो में देख रहे हैं। और अगर इसके रिजल्ट्स की बात करें तो results is are so good.
हाँ जी, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं फोर्थ स्टेप की तरफ और इसमें आ जाता है जी Dermasation की 24K gold skin polisher. और ये क्लेम करते हैं कि ये स्किन को रिफ्रेश भी बनाते हैं, क्लियर करता है और कॉम्प्लेक्शन को कम्प्लीटली लाइटन अप करते हैं। सो भाई हम इसे ट्राई करने वाले हैं और देखते हैं कि इसके रिजल्ट्स और इसकी फ्रेगरेंस कैसी है। और मैं इसे अपने हाथ पर निकाल लेती हूँ, कैमरे के करीब करके आप लोगों को इसकी कंसिस्टेंसी भी चेक करवा देती हूँ। अब अगर हम इसकी फ्रेगरेंस की बात करें तो फ्रेगरेंस इसकी एज़ यूजुअल बाकी प्रोडक्ट्स की तरह ही है, यानी कि अच्छी है, बुरी नहीं है, बिल्कुल भी हार्श या इरिटेट करने वाली नहीं है। आप इसे आराम से ट्राई कर सकते हैं। अब मैंने इसे पूरे फेस पर अप्लाई कर लिया। यहाँ पर बिल्कुल छोटे छोटे स्ट्रोक्स के साथ मैं इसे सर्कुलर मोशन में अपने फेस के ऊपर मसाज दूंगी। आप इसे लगाकर 1 से 2 मिनट तक रख भी सकते हैं और उसके बाद भी इसका मसाज किया जा सकता है 3 से 4 मिनट तक। अगर आप लोग ये समझते हैं कि ये वाला जो स्किन पॉलिशर आपके बालों को ब्राउन कर देगा या गोल्डन कर देगा, तो ये गोल्डन ब्राउन नहीं करेगा, बल्कि आपके बाल वैसे ही रहेंगे। लेकिन इसका फ़ायदा ये होगा तो ना ही तो ये आपको इरिटेट करेगा, ना ही आपकी आंखों से जलन वाला वो जो पानी बहता रहता है ना दर्द के साथ, वो वाला भी काम नहीं होगा। और साथ के साथ स्किन जो है ना वो बिल्कुल भी ड्राई नहीं करता। ये इसका जो फार्मूला है ना वो बहुत ही क्रीमी सा है। मुझे ये वाला प्रोडक्ट पर्सनली बहुत पसंद आया है, क्योंकि अक्सर स्किन पॉलिश जो होती है ना वो मुझे इरिटेट करने लगती हैं और जो वो ब्लॉन्डर और वो जो होती है ना हार्श किस्म की स्किन पॉलिश और ब्लीच पाउडर डालकर बनाई जाती है, वो तो मैं बिल्कुल भी ट्राई नहीं करती। लेकिन इसे मैं दूसरी बार अप्लाई कर रही हूँ, इसने बिल्कुल भी मुझे इरिटेट नहीं किया और आप इसे आराम से यूज़ कर सकते हैं। जिन लोगों की स्किन सेंसिटिव होती है या जिन लोगों की स्किन पर एक्नी आ जाती है वो भी इसे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। और 2 से 3 मिनट बाद इसे मैंने सादा पानी के साथ वॉश कर लेना है और वेट वाइप यहाँ पर मैं यूज़ नहीं कर रही। और अब आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरे फेस पर इसके रिजल्ट्स कैसे आए हैं। अब आ जाती है जी बारी हमारे फिफ्थ स्टेप की और ये है जी Dermasation का 24K gold mask. जब मैंने इसको <laughs> ओपन किया तो आप लोग इसकी कंडीशन देख सकते हैं यहाँ पर कि क्या हालत बनी हुई है, क्योंकि मैंने इसे फर्स्ट टाइम ट्राई किया था, फिर मैंने अपनी अम्मी के ऊपर ट्राई किया और अब इसे तीसरी बार खोल रही हूँ तो इसकी कंडीशन कुछ इस टाइप की बन गई है। और मैंने इसे साफ भी नहीं किया, यार मैं कितनी फोड़ किस्म की हूँ, <laughs> इग्नोर, सॉरी। सो अब मैं इसे निकाल लेती हूँ अपने हाथ पर। अब मैं इसकी फ्रेगरेंस की बात करूँ तो फ्रेगरेंस इसकी बहुत मज़े की है और ये प्रोडक्ट कुछ इस तरह से गोल्ड गोल्ड सी टाइप की मज़े की लग रही है और इसमें थोड़ी थोड़ी सी शाइन भी है। आप लोगों को करीब करके दिखा देती हूँ कि इसकी कंसिस्टेंसी कैसी है। अब अगर हम बात करें इसकी एप्लीकेशन की तो आप किसी भी ब्रश के साथ इसको पूरे फेस पर अप्लाई कर सकते हैं और अपनी गर्दन को भी याद रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैंने बैंड पहना हुआ है और वीडियो के अंदर अगर मैं गर्दन पर अप्लाई करूँगी तो बहुत ही ज़्यादा मेस हो जाएगा, इसलिए मैंने यहाँ पर गर्दन पर कुछ भी अप्लाई नहीं किया। लेकिन जब मैंने फर्स्ट टाइम पार्लर पे इसे अप्लाई करवाया था तो मैंने अपने पूरी आगे से गर्दन को और पीछे से भी इसके साथ मसाज वगैरह, पॉलिश, हर एक चीज़, हर एक स्टेप को फॉलो किया था।
सो आप लोगों ने क्या करना है कि जी इसको अच्छे तरीके से मैंने यहाँ पर उंगली के साथ, फिंगर के साथ पूरे फेस के ऊपर इसे स्प्रेड कर लिया है और 10 से 15 मिनट तक मैं इसे ड्राई होने के लिए छोड़ दूंगी। 15 मिनट के बाद जब हम लोगों ने देखा है तो ये देख सकते हैं आप लोग, ये कम्प्लीटली ड्राई हो चुका है। इसको जैसे ही मैं वॉश करके आऊँगी तो आप इसके रिजल्ट देखिएगा कितने कमाल के होने हैं। इसने आपकी स्किन को इतना ग्लोई बना देना ना, इतना रिफ्रेशिंग बना देना है कि आप लोगों ने खुद देखकर हैरान हो जाना है। अच्छा जी, अब हम इसे रिमूव करते हैं। मैं गर्म पानी के अंदर वाइप्स को डिप करके अच्छी तरह से यहाँ पर निचोड़ रही हूँ, जैसे कि आप लोग वीडियो में देख रहे हैं, और उसी के साथ अपने फेस को अच्छे तरीके से साफ़ करूँगी। और साफ़ करने के बाद आप लोग देख सकते हैं कि स्किन कितनी ग्लो कर रही है, स्मूथ हुई है और भली भली दिख रही है। और पता नहीं मुझे ये वाला क्रेज़ क्यों हो रहा है कि मैं कैमरे के अंदर घुस कर आपको रिजल्ट चेक करवा रही हूँ। अगर आप लोग इसे ट्राई करना चाहें तो इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप वहां पर जाकर इसे बाय कर सकते हैं। और Eid आने से पहले पहले इसे ट्राई करके अपनी फीडबैक मेरे साथ लाजमी शेयर कीजिएगा, क्योंकि मैं इसे Eid आने से पहले पहले 2 बार कर चुकी हूँ भाई। अब आपकी बारी। क्योंकि इस facial के टोटल 7 स्टेप्स हैं और अब हम लोग पहुंच चुके हैं 6 स्टेप पर, और ये है जी Dermasation की 24K gold balancing cream. अच्छा, जो बैलेंसिंग क्रीम होती है ना, वो एज आ सूदिंग आपकी स्किन के लिए और मॉइस्चराइजिंग के तौर पर अप्लाई की जाती है। बिल्कुल थोड़ी सी क्वांटिटी में लेकर हम उसे अपने फेस पर लगा लेते हैं जो कि ना मालूम होने वाली हो, और उसके बाद जो है ना वो हमारी स्किन को ब्राइटनेस प्रोवाइड करती है। लेकिन क्या है कि मैंने इसे एज आ मसाज क्रीम अपने फेस के ऊपर अप्लाई कर लिया है। अब मैं इसको निकाल लेती हूँ। फ्रेगरेंस इसकी लाजवाब और इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ही क्रीमी, क्योंकि ये क्रीम ही होती है। पूरे फेस के ऊपर सुकून के साथ इसको अप्लाई किया और डर्मा रोलर उठाया और इसके साथ इसको 4 से 5-7 मिनट तक ना अच्छे तरीके से मसाज किया। और इतनी अच्छे से मसाज करने के बाद मेरी स्किन इतनी सॉफ्ट मुझे फील हो रही थी जब मैंने इसे वॉश किया। और सबसे मज़े की बात यह है कि इतनी ब्लड सर्कुलेशन हो चुकी थी कि मेरी पूरी स्किन जो है ना वो मुझे अंदर से अच्छी अच्छी फीलिंग्स आ रही थी कि मेरा facial जो है ना वो मतलब हाथों जैसे वाला काम ये डर्मा रोलर कर रहा था। खैर, ये आपको लेने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ facial ले लीजिएगा, काम चल जाएगा और हाथों के साथ ही मसाज किया जा सकता है। मैंने इसके साथ मसाज किया, आपको मसाज करने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, आप इसको थोड़ी सी क्वांटिटी में facial कंप्लीट करने के बाद लगा सकते हैं, ठीक है जी। और बाकी इसकी फ्रेगरेंस की बात करें तो गुड है। पैकेजिंग इन तमाम प्रोडक्ट्स की आप लोगों ने देख ली है कि कितनी आउट क्लास है और बिल्कुल भी इरिटेशन नहीं हुई मेरी स्किन, बिल्कुल भी रेड, कहीं से भी कोई इचीनेस, कोई भी आंखों में से पानी, पूरा का पूरा facial मैंने आप लोगों के सामने ही ट्राई किया है। बिल्कुल भी किसी भी किस्म का कोई प्रॉब्लम मुझे फेस नहीं करना पड़ा और इंशाल्लाह आप लोगों को भी नहीं करना पड़ेगा। और मैं फिर से बता दूं कि ये ऑयली स्किन वालों के लिए बेस्ट तरीन facial है, मतलब आजकल के इस टाइम में तो बहुत मज़े का है क्योंकि जैसा वेदर चल रहा है आजकल।
हाँ जी, हमारा जो लास्ट एंड फाइनल स्टेप है वो है जी इनका 24K gold serum. और ये क्या काम करता है, ये जो है ना ये वाला सीरम बहुत मज़े का है। इसकी फ्रेगरेंस वगैरह बिल्कुल भी नहीं है, ये वाटरी सा है, ऑयली नहीं है और इसे तमाम स्किन पर यूज़ किया जा सकता है। सुबह लगा सकते हैं और रात को सोते वक्त भी लगाया जा सकता है। 2 से 3 कतरे आप लोगों ने लेना है। लगाने से पहले इसकी थोड़ी सी बोतल को अच्छे तरीके से शेक कर लेना है। अपने सादा और सिंपल फेस के ऊपर, यानी कि मेकअप वगैरह नहीं होना चाहिए, आपका फेस गीला नहीं होना चाहिए और इसको आपने अप्लाई कर लेना है अच्छे तरीके से। पूरे फेस पर और गर्दन पर इसे अप्लाई कर लीजिए। और इसके जो रिजल्ट्स हैं उसमें ये क्लेम करते हैं कि ये रिंकल्स को, एंटी एजिंग को, एक्ने से फाइट करता है और आपकी रिंकल्स वाली स्किन के लिए बहुत ही मज़े का प्रोडक्ट है। और जिन लोगों की स्किन बहुत ही ज़्यादा सैगी हो जाती है, ये रिंकल्स आ जाती हैं टाइम से पहले या टाइम के साथ, तो उसके लिए ये वाला प्रोडक्ट बेस्ट है, ये लोग क्लेम करते हैं। मैंने यहाँ पर गुआशा स्टोन यूज़ किया है ताकि अच्छे तरीके से ब्लड सर्कुलेशन हो जाए और वो मेरी स्किन के अंदर पेनिट्रेट कर जाए। अगर आपके पास ये ना हो तो आप अपने फिंगर टिप्स के साथ भी इसको अपने स्किन के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। और बाकी जी अगर हाँ, यहाँ पर मैंने आप लोगों को ये बात बतानी थी कि अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है लाइक मी, या नॉर्मल है या सेंसिटिव है, ऑयली स्किन वालों के लिए तो ये टोटली रिकमेंडेड है। तो फिर आप क्या कर सकते हैं कि 24 घंटे तक आपने अपनी स्किन को मॉइस्चराइज रखना है। इनकी जो बैलेंसिंग क्रीम है उसके साथ भी आप अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ कर सकते हैं, मतलब कि सुबह और शाम को आप इसको लगाकर अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ कर सकते हैं। मैंने भी ऐसे ही किया था बेहतरीन रिजल्ट्स के लिए। और अगर आपकी स्किन ऑयली है फिर तो आपको इस चीज़ की ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तब भी आप ये वाला फार्मूला यूज़ कर सकते हैं और बेहतरीन रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। नॉर्मल स्किन वाले भी इसे ट्राई कर सकते हैं। सो भाई ये facial मेरी तरफ से टोटली रिकमेंडेड है क्योंकि ये एक अच्छा skin lightening and brightening facial है। आप इसे खुद भी ट्राई कर सकते हैं और किसी को गिफ्ट भी किया जा सकता है क्योंकि ऑलरेडी ये गिफ्ट पैकिंग में ही है। ठीक है जी, ये कुछ इस तरह से। और अगर अब आप लोग सोच रहे हैं कि हम इसे कहाँ से बाय कर सकते हैं तो मैंने नीचे इनका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है। और अगर आप इनकी वेबसाइट पर जाना चाहें तो वहाँ पर जाकर आपको पता चलेगा कि ईद की वजह से वहाँ पर 25% डिस्काउंट चल रहा है, जो कि मज़े की बात है और आप इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। I hope कि ये वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी। अगर ऐसा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, इसे शेयर भी किया जा सकता है। अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिए। मिलते हैं, अल्लाह हाफिज़।